Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot. कैसे हैं आप लोग? आई होप खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर, आज का जो टॉपिक है वो थोड़ा सा हटके है। डियर, क्या आप किसी शादीशुदा से डील कर रहे हैं? हो सकता है कि आप भी मैरिड हो, आपका पर्सन भी मैरिड हो, है ना, या फिर आप अनमैरिड हो सकते हैं और किसी शादीशुदा व्यक्ति से आपकी डील चल रही है, कहीं ना कहीं आप कनेक्ट हैं। तो डियर, हम देखने की कोशिश करेंगे कि क्या आप किसी शादीशुदा से अटैच हैं तो कैसा उनके साथ में आपका रिश्ता है और आगे की लाइफ कैसी रह सकती है। और डियर, ये भी देखने की कोशिश करेंगे कि अगर आप शादीशुदा हो तो मान लीजिए पार्टनर आपके कुंवारे हो सकते हैं, तो देखेंगे कि उनकी फीलिंग्स क्या है, वो आपको लेके क्या फील करते हैं, तो वो चीज़ों के बारे में हम सोचेंगे आपके लिए उनकी फीलिंग क्या है। या दोनों शादीशुदा हैं पर पार्टनर अलग-अलग हो सकते हैं, हो सकता है कि आपके पार्टनर अलग हो और इनके पार्टनर अलग हो, पर आप दोनों प्यार करते हैं पर अलग-अलग सिचुएशन अलग-अलग जगह पर हैं डियर। तो देखने की कोशिश करेंगे कि आगे की लाइफ आपकी कैसी रहने वाली है, आपका लाइफ का सिचुएशन कैसी रहने वाली है, क्या चल रहा है उनके मन में आपको लेकर, वो क्या फील करते हैं आपके पार्टनर, आपका आपको क्या समझते हैं। ठीक है, तो चलिए देखने की कोशिश करते हैं। आपको टॉपिक अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आप मैरिड हैं, अनमैरिड हैं और आप किसी शादीशुदा से डील कर रहे हैं, ठीक है, तो उनके दिल में आपके लिए क्या फीलिंग्स है। अगर आप कुंवारे हैं और आप शादीशुदा से डीलिंग कर रहे हैं तो उनके दिल में आपके लिए क्या फीलिंग्स है। ओके, मैंने अच्छे से आपको क्लियर कर दिया है क्या टॉपिक है। तो चलिए देखने की कोशिश करते हैं। मेरे प्यारे प्यारे वीवर्स जो हैं, जिनसे भी प्यार करते हैं, हो सकता है कि आप एक married life में इन्वॉल्व होते हुए किसी और से प्यार करते हैं, तो वो पर्सन जो है आपसे क्या प्यार करता है या नहीं, वो पर्सन जो है आपसे दिल से अटैच है या नहीं, क्या वो रियली आपके लिए लॉयल है या नहीं, तो ये चीज़ें हम देख रहे हैं। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड करें कि मेरे जो प्यारे प्यारे वीवर्स हैं उनकी लाइफ में जो भी पर्सन है, क्या उनकी लाइफ के लिए वो लॉयल है या नहीं। ठीक है डियर, यहाँ पर कुछ कार्ड्स आए हैं डियर, चलिए देख लेते हैं कि क्या कार्ड्स हैं। डियर, यहाँ पर हाई प्रीस्टेस है, क्वीन ऑफ कप्स है, three of wands, next card जो है ten of wand. Okay, king of pentacle की एनर्जी आएगी भाई, और यहाँ से है द लवर्स, लवर्स की एनर्जी दिख रही है। और डियर यहाँ पर है six of wand, six of wand, nine of pentacles, two of swords, ten of swords, five of wand and cups. Bottom की एनर्जी जो है वो है हैंग्ड मैन। चलिए देखते हैं डियर। सबसे पहले तो यहाँ पर मैं आप लोगों को साइन बता दूं तो जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस है, एरीज, लियो, सेजिटेरियस है और कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसिस है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न है। तो डियर ऑलमोस्ट हमारे पास में सारे साइन हैं और आपको ये दिख रहे होंगे कि ये साइन क्या है, ठीक है डियर। देखिए सबसे पहले तो ये दिख रहा है कि क्या चल रहा है उनके मन में आपको लेकर, वो क्या फील करते हैं जिनसे आप डील कर रहे हैं, जिनके साथ में आप कनेक्ट हैं, दिल से आप उनसे प्यार करते हैं। हो सकता है आपकी married life में इतना प्यार नहीं है, इतना लव नहीं है, हो सकता है जिसके साथ में आप अटैच हो, है ना, आप रह रहे हो, आपकी शादी कर दी गई है, वो आपका प्यार नहीं है। और डियर जहां आप प्यार करते हो वो पर्सन की मैं बात करूं तो डियर आपके पार्टनर आपको समझदार समझते हैं कहीं ना कहीं और एक समझदार पर्सन मानते हैं डियर। आपको जितना चाहते हैं ना वो उतना प्यार उन्होंने किसी को नहीं किया है। आपको लव देना चाहते हैं, आपको अपना प्यार देना चाहते हैं, सारी दुनिया का प्यार आपको देना चाहते हैं। और डियर वो सारी दुनिया के सामने ये ओपन करना चाहते हैं कि आप उनकी जिंदगी हो। हो सकता है कि रिश्ता जो है छुपा हुआ है, हो सकता है ये रिश्ते को सामने नहीं लाया गया है, पर डियर यहाँ पर क्लियर तरीके से दिख रहा है कि आपके पार्टनर जो हैं, जिनसे भी आप रिलेशन में हैं, वो पार्टनर आपको सारी दुनिया के सामने अधिकार देना चाहता है, आपको अपनाना चाहता है। कहीं ना कहीं वो ये भी चाहते हैं कि आपको वो अधिकार मिले, आपको वो अपनी पत्नी बोल सके, आपको अपनी वाइफ बोल सके, वो उनके दिल में ये चलता रहता है डियर। अपना लव बताना चाहते हैं, पर डियर कुछ तो ऐसी प्रॉब्लम है या फिर आपने मना कर रखा है कि अगर अभी आप ये रिश्ते को ओपन कर देते हैं या फिर आप अभी इस रिश्ते का खुलासा कर देते हैं तो शायद मेरी लाइफ में कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, मेरे हस्बैंड को पता चल सकता है या मेरे घर वालों को पता चल सकता है। तो यहाँ पर आपकी तरफ से कोई मनाही है जिसके पीछे ये पार्टनर जो है स्टेप नहीं ले पा रहे हैं। कोई तो कारण है डियर इनकी लाइफ में। आपके पार्टनर के लाइफ में स्ट्रगल चल रहा है, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल है, बहुत ज़्यादा परेशानियां हैं। पर डियर ये पार्टनर जो हैं बहुत परेशानियों से घिरे हुए दिखते हैं। दुनिया भर की परेशानियां जो है इन्हीं के आसपास घूमती रहती है कहीं ना कहीं। आपके पार्टनर इन सब परेशानियों से भागकर आपकी तरफ आना चाहते हैं। उनका दिल तो करता है कि वो आपकी तरफ आ जाए, पर डियर आपने उन्हें रोक रखा है, आपने उन्हें मना कर रखा है। आपकी ही कुछ मजबूरियां हैं, आपके ही कुछ प्रॉब्लम है जिसके कारण ये पार्टनर जो है क्लियर तरीके से कोई डिसीजन नहीं ले पाते हैं। वो चाहते तो हैं आपकी ज़िंदगी में आना, आपकी ज़िंदगी में रहना, पर डियर यहाँ पर कुछ तो बंदिश है जिसके कारण ये पार्टनर जो है क्लियर तरीके से आपको कुछ बोल नहीं पाते हैं।
आपके करीब तो आना चाहते हैं, भाग कर सब कुछ छोड़ कर आना चाहते हैं डियर। आपको दिल का हाल बताना चाहते हैं, अपने दिल की फीलिंग्स बताना चाहते हैं। आपके पार्टनर को ऐसा लगता है कि वो जब आपके पास आते हैं ना तो डियर उनको हीलिंग फील होती है। कहीं ना कहीं इतनी सारी परेशानियों में जो घिरे हुए हैं, इतना सारा दुख, इतना सारा झगड़ा, इतना सारा प्रॉब्लम, इतना दुख, इतनी तकलीफों में जो आपके पार्टनर घिरे हुए हैं ना, उन सबसे निकलने में कहीं ना कहीं आपकी हीलिंग जो है, आपका प्यार जो है वो उन्हें हील करता है डियर। इसलिए ये पार्टनर जो है आपकी तरफ आना चाहते हैं, हील होना चाहते हैं डियर। इन्हें आपसे हीलिंग मिलती है डियर, हील हो जाते हैं आपके पार्टनर आपके करीब आकर। ये आपसे बात करेंगे डियर, किसी बात को लेकर इनके दिल में कुछ चल रहा है और उस बात के लिए ये आपसे बात कर सकते हैं। और ये मौके की तलाश में हैं कि कब इनको वो मौका मिले, कब वो वक्त आए जब ये आपसे बात कर सके। बस मौका नहीं मिल रहा, वक्त नहीं मिल पा रहा है डियर आपके पार्टनर को। ये आपको अपनी प्रॉपर्टी मानते हैं, एक तरह से कहा जाए तो आपके पार्टनर जो है ना आप पर अपना अधिकार मानते हैं, आपको अपनी जिंदगी मानते हैं। उनको ऐसा लगता है कि सिर्फ और सिर्फ आपके पार्टनर का ही अधिकार है आपकी ज़िंदगी पर, कोई और का अधिकार नहीं है आपकी लाइफ पर। और ये चाहते भी नहीं है कि कोई और आपकी ज़िंदगी में आए। जहां आप इन्वॉल्व हो उनके साथ में जब ये पार्टनर आपको देखते हैं कहीं जाते हुए या कहीं भी, तो ये पार्टनर को बहुत बुरा लगता है, बहुत दुख होता है डियर आपके पार्टनर को। अगर आप अनमैरिड हैं और डियर आपका पार्टनर मैरिड है तो कभी-कभी आपको भी बहुत दुख होता है जब आप उन्हें किसी और के साथ में देखते हैं। तो ये सिचुएशन दोनों तरफ बनी हुई है डियर, दोनों के दिल का हाल बुरा है क्योंकि प्यार आप दोनों करते हैं और दोनों के बीच में एक एक थर्ड पार्टी कोई और सिचुएशन यहाँ पर दिख रही है डियर कुछ लोगों के लिए। और कुछ लोगों के लिए तो आप शादीशुदा हैं पर डियर आप किसी ऐसे इंसान से डील कर रहे हैं कि जो अनमैरिड हो सकता है, लेकिन वो बंदा जो है वो आपसे बहुत प्यार करता है, बहुत लव करता है, लेकिन आप अपनी मजबूरियों में घिरे हुए हैं। शायद ज़बरदस्ती आपकी शादी करा दी गई थी या रिलेशन बना दिया गया था, तो वो चीज़ दिख रही है डियर। ये पार्टनर इस रिश्ते को परमानेंट रखना चाहते हैं, ऐसा नहीं कि आज आए कल चले गए, ऐसा कोई इनका इरादा नहीं दिख रहा है। ये आपके साथ में परमानेंट रिश्ता रखना चाह रहे हैं डियर। आप दोनों के बीच में रूठना मनाना वाली जो सिचुएशन है ना वो चलती रहती है। और डियर आपके पार्टनर जो हैं वो कहीं ना कहीं रूठते हैं, कहीं ना कहीं मनाते हैं, तो वो सिचुएशन बहुत ज़्यादा दिख रही है। दोनों के बीच में एक बहुत सा प्यार दिख रहा है, रूठते हैं, कभी आप उनको मना लेते हैं या फिर वो आपको मना लेते हैं, पर प्यार तो बहुत है डियर। ये इस रिश्ते को लेकर बहुत सपने देख रहे हैं डियर। आपके पार्टनर जो है ना इस रिश्ते को लेकर बहुत सपने देख रहे हैं बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम चल रही है। आप देख रहे हैं कार्ड क्या बता रहे हैं कि आपके पार्टनर जो हैं अपनी फीलिंग्स को छुपा लेते हैं, क्योंकि वो नहीं चाहते कि अपनी फीलिंग्स अगर वो बयां कर देते हैं किसी के सामने या किसी को बता देते हैं, आपका प्यार आपका लव अगर वो किसी को बता देंगे तो शायद कुछ प्रॉब्लम आ सकती है। शायद आपने इन्हें रोक रखा है, इसलिए ये पार्टनर जो है अपने दिल की बात किसी से बोल नहीं पाते हैं और ये ये दिल ही दिल में बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। आपको अपनी वाइफ मान चुके हैं, आपको अपना हस्बैंड मान चुके हैं, पर डियर ये चीज़ क्लियर दिख रही है कि ये पार्टनर जो है आपके लिए स्टैंड लेना चाहते हैं। चलिए हम दूसरे डेक से देखते हैं कि और क्या है, ठीक है। डियर यहाँ जो कार्ड निकला है थ्री ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, three of pentacles. Next card क्या है? Queen of wand, three of swords, ten of swords. तो डियर टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, टेन ऑफ पेंटिकल्स भी है। तो ये देखिए टेन ऑफ पेंटिकल्स जो आया है वो कहीं ना कहीं ये बात को बता रहा है कि आपके पार्टनर तो आपके साथ में रिलेशन को आगे बढ़ाना चाहते हैं, वो इस रिश्ते को जीतना चाहते हैं, वो इस रिश्ते में जीत हासिल करना चाहते हैं और डियर बस वक्त का इंतजार कर रहे हैं, वक्त नहीं मिल पा रहा है। जो वक्त का वो इंतजार कर रहे हैं बस वो वक्त बहुत दूर चला गया है कहीं ना कहीं। तो आपके पार्टनर जो है इस वक्त का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं डियर। आप उनकी विश हैं, आप उनकी इच्छा हैं, कहीं ना कहीं आपको पाना चाहते हैं। आप देख रहे हैं ना, बस अपनी फीलिंग्स को क्या कर रहे हैं, हाइड कर रहे हैं डियर, अपनी फीलिंग्स को छुपा रहे हैं आपके पार्टनर, अपने दिल में रख रहे हैं। प्यार वो आपसे करते हैं, लव आपसे करते हैं। सेम कार्ड निकले हैं डियर, जो कार्ड पीछे निकले थे वही कार्ड यहाँ पर दिख रहे हैं, रिपीट निकले हैं। आप दोनों एक दूसरे के विपरीत होने के बाद भी दोनों एक दूसरे के दिल के इतने करीब हो कि दोनों का प्यार जो है ना बिल्कुल बहुत ही ट्रू लव है, बिल्कुल लॉयल लव है आपका। आपके पार्टनर आपके विपरीत हैं, आप उनके विपरीत हैं, दोनों की अंडरस्टैंडिंग नहीं मिलती, पर फिर भी दोनों के बीच में जो प्यार है ना वो कम नहीं होता, कभी भी कम नहीं होता। दोनों का प्यार जो है बल्कि और बढ़ता है डियर। ये आपको परेशान नहीं करना चाहते हैं डियर। ये दिख रहा है कि आपके पार्टनर जो है ना वो आपको परेशान नहीं करना चाहते, आपको पाना चाहते हैं। आपके पार्टनर की बात करी जाए तो आपको पाना चाहते हैं, आप उनकी इच्छा हो डियर। ये हमेशा आपको प्यार देना चाहते हैं, ये समझदार हैं डियर आपके पार्टनर। हो सकता है कि बहुत ज़्यादा एजुकेटेड हो आपके पर्सन, बहुत ज़्यादा समझदार हो सकते हैं और ये अपने मन में बातें छुपा कर रखने लगे हैं, क्योंकि इनको ऐसा लगता है कि अगर ये आपसे अपने दिल की बातें शेयर करेंगे, अगर ये आपसे अपने दिल की बातों को बताएंगे तो हो सकता है कि आपको तकलीफ हो सकती है, आप दुखी हो सकते हैं, क्योंकि इनके दिल के जो जज्बात है वो आप शायद बर्दाश्त ना कर सको, उन जज्बातों को जानकर शायद आपको भी तकलीफ हो, क्योंकि आप किसी सिचुएशन में घिरे हुए हो और कहीं ना कहीं ऐसी सिचुएशन आपके इर्द गिर्द दिख रही है कि आपके पार्टनर ये नहीं चाहते कि आप कोई ऐसा कदम उठा लें जिससे आपकी बदनामी हो, या फिर आप कोई ऐसा कदम उठा लें कि जिससे आपके लाइफ में परेशानी हो। ये नहीं चाहते आपको परेशान करना, इसलिए डियर आपके पार्टनर जो है ना बस अपनी बातों को अपने दिल में छुपा रहे हैं। पर डियर जिससे भी आप डील कर रहे हैं ना वो आपको बहुत लव करता है। हाँ, ये भी आपको मैं बता दूं कि आप जिसके साथ में हो वहां आपको प्यार फील होता ही नहीं है, वो पर्सन आपकी रिस्पेक्ट नहीं करता है, वो पर्सन जो है आपको बिल्कुल लव नहीं देता है, बल्कि ये पर्सन जिसके साथ में आप अटैच हो ये हमेशा आपको प्यार देना चाहते हैं। ये समझदार हैं डियर आपके पर्सन और ये अपने मन में बातें छुपा रहे हैं। क्यों? क्योंकि आपके पार्टनर को ऐसा लग रहा है कि अगर वो अपने दिल की बात आपसे किसी तरह से शेयर करेंगे तो शायद हो सकता है कि आप उनके प्यार में थोड़ा सा इमोशनल हो सकते हैं और इमोशनल होके आप कुछ ऐसे ही गलतियां कर सकते हैं या ऐसे कदम उठा सकते हैं जिससे आपके पार्टनर की लाइफ में प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। तो आप ये नहीं चाहते हैं आपके पार्टनर डियर, इसीलिए वो आपको कुछ भी नहीं बताते हैं, अपने इमोशंस हाइड कर लेते हैं। दोनों के लाइफ में कोई थर्ड पार्टी है डियर, आपके लाइफ में भी कोई ऐसा थर्ड पर्सन है और आपके पार्टनर के भी लाइफ में कोई ऐसा थर्ड पर्सन है जो पूरी तरह से आप दोनों को मिलने नहीं देता है, जिसके कारण आपके करीब आ सकें आपके पार्टनर। ऐसा होता है ना कि ऐसा कोई पर्सन आपकी लाइफ में इंतजार कर रहा है, कोई तो है ऐसा, मुझे ऐसी एनर्जी आ रही है कि आपके घर में भी कोई है और डियर आपके पार्टनर की भी लाइफ में हो सकता है आपके पार्टनर की लाइफ में उनकी वाइफ हो, या फिर हो सकता है कि आपके लाइफ में आपके हस्बैंड हो, या फिर कोई फैमिली वाला हो, या तीसरा कोई भी इंसान हो सकता है जिसके कारण आप दोनों के बीच में आप दोनों के बीच में आ, ऐसा कुछ दिख रहा है कि आप दोनों के बीच में जो रिश्ता है ना वो करीब नहीं आने देते हैं। वो लोग जो है ना वो रिश्ते में करीब नहीं आने देते हैं आप लोगों को, और आपके भी आप दोनों मिल भी नहीं पाते हैं। आपका प्यार सिर्फ उनका है डियर, आपके पार्टनर को ऐसा फील होता है कि आपका प्यार जो है ना सिर्फ उनका है। वो ये चाहते हैं कि ये तकलीफें खुद सह लें, पर डियर आपको वो तकलीफ देना नहीं चाहते हैं। मतलब यहाँ पर मुझे आपके पार्टनर की एनर्जी की बात करी जाए तो बहुत ही प्यारी एनर्जी दिख रही है। आपको खुशियां देना चाहते हैं, भले ही इनकी लाइफ में खूब सारी तकलीफें ही क्यों ना हो, बहुत सारी दर्द ही क्यों ना हो, बहुत छुपा छुपा कर ये पार्टनर जो है आपको लव करते हैं, क्योंकि ये नहीं चाहते कि किसी को अगर आपका पता चल जाएगा तो आपके साथ में जो होगा वो ये नहीं चाहते हैं। आपके लिए बहुत कुछ करते हैं डियर आपके पार्टनर। आपको तो पता भी नहीं है ये पार्टनर के दिल में क्या चलता रहता है। पार्टनर ने पास्ट में धोखे खाए हैं और ऐसा लग रहा है कि ये पार्टनर जो है पास्ट में बहुत तकलीफ में रहे हैं। किसी ने इनको एक तरह से चीट किया है, किसी ने इनके दिल को तोड़ा है डियर, एक तूफान से निकल के आए हैं आपके पार्टनर या आप, हो सकता है एनर्जी वाइस वर्सा हो, पर डियर किसी की जिंदगी में तो एक तूफान आया था, एक ऐसी लड़ाई, एक ऐसा झगड़ा आया था कि जिसके बाद आपने अपने आप को संभाला है डियर, और टूटे भी हैं उस प्यार में, उस लव में, उस धोखे ने आपको तोड़ा भी है किसी एक को, तो हो सकता है आपका पार्टनर हो या आप हो, पर डियर यहाँ पर ये दिख रहा है कि आपके पार्टनर की लाइफ बदल गई जब से आप उनको मिले हो। आपके पार्टनर को ऐसा लगता है कि आप उनकी दुनिया हो और आपने ही उनके जीने का अलग एक नजरिया बना दिया है। पहले ये पर्सन जो था बहुत सैड रहने लगते थे, बहुत रोते गाते रहते थे, मतलब खुश नहीं रहते थे, लेकिन जब से आप इन्हें मिले हो ना तो इनके जीवन में खुशियां आ गई है। इस रिश्ते की इंपॉर्टेंस को समझ पाए हैं डियर आपके पार्टनर, और आपको आजकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं। जब आप इनसे बात नहीं करते हैं ना तो डियर इनको अच्छा नहीं लगता है। क्या होता है कि जब आप इनसे बात नहीं करते हैं, जब आप इनसे दूरियां बनाने की कोशिश करते हैं ना, तो क्या होता है कि कुछ लोग इन, ऐसे इन्वॉल्व हैं इनकी लाइफ में, इनके दोस्त हो सकते हैं, इनके फ्रेंड्स हो सकते हैं, कोई ऐसे खास जो इनको ये ताना देते हैं कि यार जब इस रिश्ते में प्यार नहीं है, जब इस रिश्ते में बात ही नहीं है वो वाली, तो फिर आप उतना ज़्यादा इन्वॉल्व क्यों हो रहे हैं इस रिश्ते में, है ना। तो यहाँ पर कोई तो आपके पार्टनर को हर्ट करता है डियर, दुखी हो जाते हैं आपके पार्टनर इन बातों से, क्योंकि लोग कहते हैं कि क्यों इस रिश्ते में हो जब वहां प्यार नहीं है। सीरियस है डियर आपके पार्टनर पूरी तरह से। अगर बात करी जाए जिस भी पर्सन को लेकर आप ये रीडिंग देख रहे हो, वो पर्सन जो है पूरी तरह से सीरियस है आपके लिए, लॉयल है वो पूरा इंसान आपके लिए, प्यार उसके दिल में बहुत है डियर, लॉयल्टी दिख रही है, आपके प्रति आकर्षण है डियर, इनके मन में बहुत लव है और प्यार तो भर भर के है डियर। आपने देखा कि आपका आ जाने से ये पार्टनर को बहुत खुशी मिलती है, आपको पाना चाहते हैं, आपसे शादी करना चाहते हैं, बस एक समय का इंतजार कर रहे हैं, वो समय आपके पार्टनर को चाहिए और लाइफ अच्छी हो जाए यही चाहते हैं। आपको अपनी खुशी मानते हैं, इमोशनल हो जाते हैं डियर आपके लिए, फीलिंग्स हैं मन में दबाते हैं, हाइड करते हैं और कभी-कभी बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, तो ये कभी-कभी इस मोड़ पर भी पहुंच जाते हैं। हर्मिट मोड भी दिख रहा है, तो डियर अभी आपके पार्टनर जो है आएंगे पर टाइम लगेगा क्योंकि हर्मिट मोड पर जाते हुए दिख रहे हैं आपके पार्टनर। तो ये है आपके पार्टनर के बारे में जो आपसे लव करते हैं, जो आपसे प्यार करते हैं। I hope आपको टॉपिक अच्छा लगा होगा। अगर डियर टॉपिक अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिएगा और जो लोग फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत thank you दिल से डियर। लेकिन आप लोग जब सब्सक्राइब का बटन दबाते हैं तो बेल आइकन को ऑल पे प्रेस किया कीजिए ताकि आपको सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सके। नहीं तो आप फिर परेशान होते हैं और कहते हैं कि मैडम आपका जो वीडियो था वो पता नहीं चला कब आया कब नहीं। तो डियर आप ऑल पे क्लिक कर दिया कीजिए। ओके डियर, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए।